हेलो फ्रेंड्स नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का हल्दर क्लासेश उद्यपूर के ओनलाइन प्लेटपॉम पर हार्दिक स्वागते में अभिनंदन करता हूँ जैसा कि आपको पता है कि अपन फिसली क्लास में राइस के बारे में पढ़ रहे थे चामल के बारे में पढ़ रहे थे अब अपन बढ़ते हैं इसमें आगे और आगे है आपके सामने इसमें कि नर्सरी चामल के अंदर नर्सरी जो है अपन किस परकार से लगाते हैं कौन-कौ उनसी नर्सरी लगाते हैं उसके क्या important points से वो अपनी आपे discuss करेंगे तो नर्सरी जो होती बेसिकली चावल के अंदर तीन प्रकार से लगाई जाती है सूखी क्यारी विदी, it means the dry bed method, गिली क्यारी विदी, it means the wet bed method and third one is the डेपोग, विदी, डेपोग method, सूखी क्यारी, dry bed method, अथाथ जहाँ पे पानी की कमी हो, पानी की deficiency हो, जहाँ पे पानी का जो हे available नहीं हो, तो वहाँ पे सूखी क्यारी या dry bed method काम में लेते हैं, it means the rain fed area के अंदर, जो हे बारानी छेतरों के अंदर सूखी क्यारी विदी काम में लिजाती है गिली क्यारी विदी, wet bed method, अथाथ जहाँ पे पानी की जो हो, water की जो हो, availability हो, वहाँ पे जो हे wet bed method काम में लेंगे and depog, depog एक अलग परकार कम है थाड़े, तो इनके बारे में one by one अपनिया पे बात करते हैं number first one is the gillie क्यारी विदी, gillie क्यारी विदी, it means जहाँ पे पानी की विवस्ता उपलब्द है और वहाँ पे जो नर्सरी तयार करेंगे, वहाँ पे puddling की जाएगी, अथार्थ लेह युक्त मर्दा तयार की जाएगी और उसके अंदर जो हे नर्सरी तयार की जाएगी, जबकि basically सुखी क्यारी की विदी के अंदर बारानी छेतरों में करते हैं तो यहाँ पे puddling नहीं करते हैं और सीधी नर्सरी तयार कर ली जाती है और इसके अंदर जो हे आप puddling करोगे और वहाँ पे आप नर्सरी तयार करोगे उसमें क्या है कि जो आप beds बनाओगे, beds की जो width रखोगे, वो जो रहेगी आपकी चोड़ाई जो हे एक हेक्टर के लिए प्रियाप्त होती है इस वीदी के अंदर और इसमें जो fertilizer की रूप में जो अपन देंगे, वो देंगे अपन 225 ग्राम यूरिया, 500 ग्राम SSP पर 10 मिटर स्कॉयर पर दिया जाता है इसके बाद इसमें seed rate जो हे 750 ग्राम से 1 किलो ग्राम seed rate काम में लेते हैं और इसमें plant ready हो जाता है 21 to 25th days में और पोदे जब 15-20 से में उच्चाए के हो जाए या 4-5 पत्ति अवस्ता के हो जाए हैं तब उसको transplant करने का काम इस वीदी के अंदर कर लिया जाता है तो अब यहाँ पर अपन एक बार देख लेते हैं कि जो आपकी जो दो वीदिया हैं जिसमें अपन बात कर रहे हैं dry bed and second one अरपन बात कर रहे हैं wet bed nursery का तो सूखी क्यारी और दूसरा है आपका गिली क्यारी इन दोनों में basically difference क्या है तो number first dry bed अथार जहाँ पर पडलिंग जो होगी वहाँ पर नहीं की जाएगी और गिली क्यारी यानि जहाँ पर पडलिंग जो होगी वह की जाएगी सूखी क्यारी यानि जहाँ पर वाटर जो हो पानी जो हो उसकी उपलब्दा जो हो वह कम होगी और गिली क्यारी यानि जहां पर पाने की उपलबता जो है परियाप्त होगी यहां दिखोगी इसके बाद dry bed method के अंदर जो है nursery area की जो requirement है nursery area कितना required होगा even dry bed as well as the wet bed दोनों ही के अंदर जो nursery area required है वह है 1000 meter square अर्थार one tenth of the hectare एक hectare का ये one tenth बाग जो है आफशिक होता है then plant seedling जो होती है कितने दिनों में इसमें ready हो जाती है तो normally जो है इसमें seedling जो है dry bed method के अपन बात करें तो इसमें 25 to 30 days के अंदर seedling ready हो जाती है जबकि wet bed method के अंदर 21 to 25 days के अंदर जो है seedling ready हो जाती है तो basically ये measure measure difference इसके अंदर होते है अब exam के point of view से अगर आपने आपने बात करें तो सबसे important ये कि nursery area जो है normally rice की cultivation के लिए कितना चाहिए तो इसमें 1000 meter square चाहिए जो आपको पता होना चाहिए अब बात करते है अपने next one method की that is the depog method काफी important है एक परकार का new method आप मान सकते हो और that is developed from the international rice research institute manila philippines international antarashri चावल अनुसंदान सस्तान manila philippines से विक्सिती है method है जो आपको पता होना चाहिए that is a marda rahit nursery कहते है इसको soil less medium के अंदर तयार की जाती है that's why it is also known as the mate nursery इसको अपन mate nursery के नाम से भी जानते हैं जो आपको पता होना चाहिए इसके अंदर क्या करते है यह भारत के मुखिते दक्षीनी राज्यों जैसे आंदर परदेश में यह काम में ली जाती है और इसमें 1.5 सेंटीमेटर मौटी परद को पॉलिथीन की चाधर केले के पतों जूट के बोरों अत्वा सिमेंट के फर्स पर बिछा कर उसमें परती दिन पानी देते रहते है इन इंडिया बोस्टीमें जो जो नर्सरी एरिया जो रिक्वाइड होता है वो 25 तो 30 मिडर स्कॉइर एरिया रिक्वाइड होता है यह सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है एक्जाम में आपसे पूछा जा सकता है इन दे सिड रेट जो है इसमें तीन किलोगराम परती मीडर स्कॉइर लेते है तो it means एक हिक्टर के लिए सिड रेट 75-90 kg हो जाएगी वन मीडर स्कॉइर की जो सेडलिंग होती है मेंड फिल्ड के 200 मीडर स्कॉइर के लिए सफिशेंट होती है और जो spacing रखते हैं जब transplanting करते हैं तो 20 x 10 cm इवन आपको rice की case में अगर नॉर्मल भी पूछ लिया जाए कि row to row और plant to plant spacing जो है वह कितनी रखी जाती है आप चिडलिंग की तो 20 x 10 cm की रखते हैं जो है 2 to 3 cm की इसमें रखी जाती है तो इसमें जो सबसे important points आ रहा है number first developed from the international rice institute manila philippines से विक्षीत है number second one is the made type of nursery यह केलाती है number third जो है that is the soil less medium के अंदर तयार करते है number fourth is the nursery area is the 25 to 30 and then seed rate is the 3 kg per meter square then the next one point यहाँ पर देख सकते है केली की पती बिछाई जा रहे है और इनके उपर जोगा 3 kg जो है आपका per meter square के साव से seed इसके उपर डाल दिया जाएगा 25-30 meter square में और उसमें परती दिन पानी देंगे और इससे जो seedling जो ready होगी seedling जो होगी आपकी ready होगी for the transplanting 11-13 days के अंदर 11-13 दिन में पोध जो होंगे तयार हो जाएंगे यह भी exam में आप से पुछा जाएगा तब उसके बाद जो है seedling को जो है use नहीं किया जाता है rice के case में जो आपको मालूम होना चाहिए तो चावल के अंदर मुख्यते यह तीन परकार के nursery लगाते हैं जिसमें dry bed, wet bed and depog मुख्ये हैं इसमें जो सबसे ज़्यादा अभी पर्चलन में है या जो साउथ स्टेट में जो काम में ले रहें इंडिया में वहाँ पर जो ले रहें पानी जो यह 5 cm की तवह तक भरा हुआ रहे न चाहिए तो इसमें दो परकार के जोन का निर्मान होता है इडमिस जो अपर जो लेयर्स होती है अपर या निकिक जिसे यह आपका पानी भरा हुआ है यह तो यह जो यहां तक आईसमें प्लांट्स भी है राइस के तो यहां पर जो उपर वाला जो यह पोर्शन है और उसके बाद यह निचे वाला पोर्शन है यह दो जोन के अंदर डिवाइड होगा उपर वाला पोर्शन इस ऑपर जोन के लाएगा क्योंकि यहां पर जोन के लाएगा क्योंकि इसके अंदर नहीं होगी तो यहाँ पे अपन बात करते हैं that is the upper zone और upper zone is a 1 to 10 mm वाला जो पाग यह exam में अकसर पुछा जाएगा अपर zone कितनी उसकी height होती है तो 1 to 10 mm होती है इसमें oxygen supply होती है बहुत अच्छी oxygen supply होती है that's why it is known as the oxidized zone oxygen zone के नाम से भी जानते है इसके अंदर nitrate उरकों का प्रियोग किया जाना चाहिए क्योंकि basically अगर आपन rice की बात करें तो rice mainly nitrogen को ammonia की रूप में लेता है लेकिन कुछ मात्रा में nitrate की रूप में भी लेता है तो जो nitrate fertilizer है उनको oxidized zone के अंदर apply किया जाता है जो आपको basically पता होना चाहिए then the second one जो इसके below होता है उसे अपन जो है lower zone और more than 10 mm से नीचे वाला बाग पूरा आपका lower zone के लाता है जिसमें oxygen की supply proper नहीं होती है और जिसे अपन reduced zone कहते हैं और इस zone के अंदर ammonium उरूरकों का प्रियोग करना चाहिए यह सबसे ज़्यादा important है क्योंकि basically क्या है कि rice जो है ammonical form में nitrogen absorb करता है इसलिए ammonical fertilizer का use जो है rice के अंदर बहुत ज़्यादा important है तो ammonical fertilizer को rice में कौन से zone के अंदर apply करते हैं तो वह आपके reduced zone के अंदर करते हैं more than 10 mm के नीचे करते हैं जो आपको basically पता होना चाहिए then अपने इसमें आगे बढ़ते हैं next one आता है bio fertilizer या जे उर azola काफी important है इसको आप star लगा दें इसके बारे basically किशन आता है कि azola क्या है तो यह आपको ध्यान रखना जली fun water fun है क्या है water fun है जो atmosphere nitrogen को fixate करने का काम करती है जिसको खेत में रोपाई से पहले हरिखात के रूप में 1-2 ton per hectare यह रोपाई के बाद भी 0.521 ton जो है इसको काम म लिया जाता है तो azola basically क्या करता है nitrogen का fixation करता है जिससे crop को कम nitrogen देने के आशकता होती है nitrogen अस्तिर करता है then the next one यह azola आप देख सकते हो यह आपके rice के plant है इसके यह बीच बीच में जो आपको हरा वाला जो पानी की तहप पर जो दिखाई दे रही है वह azola है तो इस परकार से जो यह azola को इसमें use किया जाता है और यह azola atmospheric nitrogen fixate करके rice के plant को प्लब्द करवाती है then the next one is the BGA it means the blue green algae यह भी rice के case में काफी ज्यादा important है क्योंकि यह भी क्या करता है atmospheric nitrogen का fixation करता है environmentally nitrogen का स्तिरिकन करता है और rice को प्लब्द करता है तो यहाँ जो है इसके fixation के लिए इसको calcium की requirement होती है और OI के साथ से 10 दिन बाद transplant के बाद इसको 15 kg per hectare की दर से काम में लेते हैं और यह लगबक 20 kg nitrogen जो है पर hectare बचाने का काम जो है इसके द्वारा किया जाता है तो इसमें दो परकार के nitrogen जो है बायो फोटिलेजर important है number first one is the azola और number second is the BGA blue green algae इसके बाद इसमें जो है अपन culture भी काम में ले सकते हैं that is the culture जो इसमें काम में लेंगे वो लेंगे अपन azo spirulam कौन सा culture इसमें विजोबचार के लिए काम में लिया जा सकता है azo spirulam को काम में ले सकते हैं और जिसकी वही मात्रा आपकी 3 packet काम में लेंगे 200-200 gram के 600 gram काम में लेंगे then the harikad green manuring के रू then the next one is the fertilizer की बात करें कि बैए NPK इसको कितना देना चाहिए तो that is the 80-120 kg nitrogen 40-60 kg phosphorus और 30-35 kg potass तो आपका वो ही ratio आपका 120-60 और 40 जो अपन पढ़ते हैं आ रहें लगबग थोड़ा बहुत उपर नीचे हो सकता है तो मैंने आपको कहा था ये case आपको याद रखना है सिंचित गेहों के case में, irrigated wheat के case में, then number second is a sankar makka hybrid match के case में, number third चावल के case में, rice के case में, और number fourth गन्ना सुकरकेन के case में इन 4 cases में 120-60, काफी important है ये 120-60, इन 4 cases में थोड़ा बहुत उपर नीचे आपको मिल सकता है लेकिन option में अगर आप ढूंडोगे तो आपका answer वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा दान में nitrogen की पूरती है तो सरवादे को प्यक्त उरुवग यानि सबसे best nitrogenous fertilizer जो है rice के लिए कौन सा माना गया है that is the ammonium sulfate माना गया है काफी important है इसको आपको ध्यान रखना है कि सबसे best जो fertilizer है rice के लिए वह कौन सा है तो ammonium sulfate है जिसके अंदर nitrogen 20.6 and sulfur 24.5% के होती है चावल की farsal में ammonical aurora का प्रयोग यानि ammonical fertilizer का use कहां करते है जो आपन पिछली slide में देख चुकिए that is the reduced zone के अंदर किया जाता है जो भी आपको पता होना चाहिए then next one इसमें आगे बढ़ते हैं कि दान की farsal nitrogen को mainly जो absorb करती है वह ammonium form के अंदर absorb करती basically main form जो है इसकी ammonia है लेकिन ये एक ऐसी फसल है जो nitrogen को ammonia as well as nitrate दोनों form के अंदर absorb कर सकती है तो ये भी आपको पता होना चाहिए और maximum जो crops होती है rice के अलावा दूसरी crops की बात करें तो maximum crops जो है nitrogen को nitrate form में absorb करती है लेकिन आपका जो rice है वह nitrogen को ammonical form में maximum absorb करता है जो आपको पता होना चाहिए देन अपन इसमें आगे बढ़ते हैं कि इसमें चावल के अंदर rice के अंदर nitrogen use efficiency कितनी होती है तो other crops की अपेक्सा कम होती है 30-40% होती है जबकि अन्यों फसलों के अंदर 40-50% nitrogen use efficiency होती है कम होने के पिछे reason यह है क्योंकि इसका cultivation जो है अपन पानी के अंदर पानी बढ़ा हुआ रहना चाहिए इसकी requirement है तो उसमें क्या होता है इस nitrogen का lossage जो होता है rice channel की case में बहुत ज़्यादा होता है then the next one is the irrigation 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 की बात करें तो irrigation में इसकी water requirement कितनी है 900 से 2500 mm इसकी water requirement जल मांगे काफी important exam point of view से यह कई बार exam के अंदर पूछा जाता है then बात करें इसकी critical stage कौन सी पानी के लिए जो है क्रांतिक अवस्ता कौन सी मानेगी है तो booting अवस्ता या jointing अवस्ता इसकी critical मानेगी है और इसकी खेत में लगबग 5 cm level तक पानी बरा रहना चाहिए जो भी आपको मालूम होना चाहिए then अपन बात करें पानी जो है हमेसा बरा रहना चाहिए ऐसा नहीं है जब crop harvest करने के आसपास हो यानि दो विग से पहले उसकी खेत से पानी को आपको निकाल देना चाहिए या आपको पता होना चाहिए उसके बाद उसकी harvesting करते हैं और अगर आपन इस case में बात करें तो दूसरी जो crops होती है जैसे cereal crop और भी है उनमें एक 1 kg जो dry matter है उसको प्राप्त करने के लिए 400 से 500 लिटर पानी की requirement होती है जबकि rice की case में लगबग 5000 लिटर पानी की requirement उसको होती है 1 kg dry matter produce करने के लिए ये भी आपको मालूम होना चाहिए देन अपन इसमें आगे बढ़ते हैं आगे आता है इसमें कि स्री मेथाड काफी important है स्री मेथाड राइस की case में सबसे पहले यही पूझा जाता है normal question कि स्री मेथाड इस related to the which crop कौन सी फसल से संबंदी थे तो यह चामल से संबंदी थे जो आपको पता होना चाहिए अब स्री मेथाड क्या होता है तो स्री मेथाड की जो full form है वह है system of rice intensification चामल का धना करें हिंदी में इसे अपन कहते हैं it is originated from the Medagascar यह Medagascar से इसका origin होगा पहला point तो यह दियान रखना है और it is a developed in 1983 by the French Jesuit father Henry D. Nell in the Medagascar इनके द्वारा विश्कित किया गया था इसमें seed rate क 5 kg पर्थी एक्टिरिस में required होती है यह आपके लिए सबसे ज्यादा important है then second one is the spacing जो रखी जाती है बहुत ज्यादा wide रखते है it means the row to row 25 cm and the plant to plant भी 25 cm रखते है जबकि normal rice के अंदर अपन 20 into 10 रखते है तो यानि यहां पर plant को पूर्ण space दिया जाता है बहुत ज्यादा space दिया तो उसमें जो होगा वा nutrient आसानी से लेपाएगा वा sunlight आसानी से ले पाएगा वा air आसानी से ले पाएगा उसकी प्लांट की ज्रोथ अच्छी होगी एकाँच्ही पानि कम प्लांट होगे गिर चाहीए और सारी चीज्जों में बजत होगी और प्लानिक ग्रोथ अच्छी होने की वज़े से आपका production increase होगा यही स्री मेथट का यहाँ पर concept है यहाँ पर मिंटर स्कॉयर में प्लान्ट जो है 16 आएंगे और इसमें सीडलिंग जो है कब आप transplant करोगे तो that is the two leaf stage पर इस case में सीडलिंग transplant कर ली जाती है 8 से 12 दिन पर इसमें सीडलिंग तयार कर ली जाती है तयार हो जाती है जो transplant कर देते हैं एड़ कॉंसी spacing पर 25 इंटर 25 cm की distance space को कर देते हैं परती हील या पर हील जो है जो है एक single सीडलिंग को transplant इसमें किया जाता है बाकि अधर मेथड में क्या होता है जो भी आप डेपोग मेथड है या गिली क्यारी या सुक्की क्यारी जो मेथड काम में ले रहे हो उसमें 2 या 3 सीडलिंग जो होती एक जगे पे लगाई जाती है जिसे हिल बोलते हैं जबकि इस केस में एक हिल के अंदर एक ही सीडलिंग को transplant करने का काम जो हे किया जाता है तो इस केस में यहां पी स्लाइड के अंदर जो इंपोर्टेंट पॉइंट जो स्री मेथड के बारे मारा है नमबर फॉर्स्ट वन तो मेडागासकर से संबन दीते है नमबर सेकंड जो हे राइस क्रोप में अपना ही जाती है और इसकी सीड रेट जो हे 5 किलोग्राम and then the spacing of the स्री मेथड is 25 to 25 and then 2 leaf stage और 8 to 12 days जो होते है इसमें इसकी सीडलिंग को transplant कर दिया जाता है यह points आपको इस केस में द्यान होना चाहिए then the next one is the इसमें जो water requirement जो होती है 1 kg dry matter produce करने के लिए 1571 liter water ही required होता है बाकि अधर अगर अपन बात करें तो लगबग 5000 liter water 5000 liter पानी के आ सकता होती है तो यह आपने पिसली slide में देखी तो यहापे पानी की भी यहापे बचत होती है तो इसमें सीड की जो बचत है 70 to 80% होती है लेबर की बचत है आपकी 14% होती है उपज में वर्दी 25-45% होती है हाई productivity होती irrigated rice की जो आपको पता होना चाहिए तो 3 method is related to the rice 3 method जो है rice से संबन देते है चामल से संबन देते है 5 kg इसमें बिज़दर चाहिए और 6-12 दिन में तयार हो जाती है और दो पत्तिय वस्ता पर उसको transplant कर दिया जाता है जिसमें पानी बहुत कम चाहिए 1531 लिटर के अंदर जो है आप 1 kg dry meter इसमें produce कर सकते हो बाकी normal cases में आपको 5,000 लिटर पानी के आ सकता होती है then the next one is the bushning bushning क्या होता है तो bushning काफी important practice है जो rice के अंदर अपना ही जाती है जो weed management के लिए खरपतवार नियंतरन के लिए अपना ही जाती है जब दान के पोदे 25 से 45 दिन के बीच हो या 4 से 6 अपता के बीच के हो जाए तो खेत में हाल चलाकर खरपतवार अधिक को निकालने के जो ये bushning अपन कहते है इसका मुख्य उतनी से खरपतवार परपन्दन मर्दा वायू संसरन को बड़ावा देना और पोदे को मजबूतिक परदान करना है इड़ मेंजमेंट सबसे इंपोटेंट है या पे तो बूशनिंग किस लिए करते है इस तेंडिंग क्रोप में उनकी रो के बीच में जो राइस की रो है उसकी बीच में फ्लोईंग कि जाती ही या चलाया जाता है जिसे जो है वीड जो हे रिमूव हो जाए तो बूशनिंग एक वीड रिमूवल का सबसे बेस्ट मेतल माना गया है और एसा करने से सोलो हील में यह नाम आपको पता होना चाहिए जो चावल का एक नकल्ची खर्पतवार है जो आपको मालूम होना चाहिए इसे बंगाल का आतंग भी कहते हैं क्योंकि राइस के अंदर बंगाल का आतंग भी कहते हैं के अंदर बंगाल के अंदर मोस्टो कल्टिविशन करते हैं और वहां पे इसका इंफेस्टेशन जो है बहुत ज़्यादा है और यह काफी मेजर वीड बन चुका है राइस की क्रॉप का देन देन मेनेजमेंट कैसे करेंगे हर्बिसाइड कौन सा कामे लेंगे तो प्रोपेन नील प्रोपेन नील काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट है इसमें तीन क्लुग्राम जो छे से आठ दिन बाद ट्रांस्पलांटिंग कामे लेते हैं एज पी ओई की रूप में यह अक् इनके नाम भी आपको याद रखने लेकिन सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है इसमें प्रोपेनिल का केस जो पोस्ट इमर्जेंस के रूप में राइस के अंदर काम में लिया जाता है जो आपको मालूम होना चाहिए देन अपन इसमें आगे बढ़ते हैं यह खेरा डिज गी तो डॉक्टर वाइन लेने के द्वारा खोजी गी है फॉर्म दपन्त नगर पन्त नगर से खोजी गी दूसरा है कि यह किसकी वज़े से किसकी कमी से होती है तो यह जिंक की डैफिसेंसी की वज़े से जिंक की कमी की वज़े से खेरा डिजी जो है चामल के अंदर होती ह इसका question काई बार exam हमाता है इसकी recommendation के लिए दो वर्स में एक बार जो 25 kg परती एक्टर zinc sulfate का प्रियोग करें यह खडी फसल में 0.5% zinc sulfate का आपको spray वाँ पे करना है तो खेड़ा के case में दोनो question आपको ध्यान रखने number first one is a disk word by Y.L. Lene from the Panth Nagar second one is the zinc deficiency fowling crop fowling crop किसे का गया है जो direct sowing जो sowing जो rice होते हैं सीधे जो rice की बुवाई करते हैं बीना nursery तेयार करके यह आपन कहें कि बीना paddling किये सीधे जो छिड़कवा विदी से जो nursery जो plants तेयार करते हैं मुखी केत में जो बुवाई करते हैं वहाँ पे वीड की समश्या सबसे ज़्यादा बैंकर होती है खरपतवार की समश्या सबसे ज़्यादा होती है उसी फसल को अपन fowling crop के नाम से जानते हैं जो आपको मालूम होना चाहिए तो यह इसके बाद इसकी yield potential कितनी होती है तो 40 से 45 cutles per hectare जो ही rice की yield potential होती है जो आपको मालूम होना चाहिए यह सारा चीज हो गया rice के cultivation के बारे में और सारे important points के बारे में अब rice के insect paste और disease वाला जो portion है वो आप entomology और pathology वाले section के अंदर पढ़ोगे जैहिन जैपरत